नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, यह शक्तिशाली देवी आपके घर पधार चुकी है और यह दिव्य शक्ति आपकी अंधेरे घर को उजाला करने आए हैं। आपके जीवन में जो पिछले समय से दुख दर्द परेशानी चली आ रही है, अब आपके घर की रोशनी करने वाले हैं। आपको सभी दुखों का अंत करने आए हैं दोस्तों। ऐसा आपके घर में अजीब सी घटना होना शुरू होगा, ऐसा चमत्कार अब आप अपनी आंखों से देखोगे, जो कि दोस्तों कल युग में पहली बार होगा। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आने वाले दो दिनों के अंदर चार बार दुर्लभ घटना होगा और एक एक घटना आपका किस्मत का बड़ा टहलका मचाने वाली है। तो दोस्तों, यह दिव्य शक्ति ऐसा कर बात जो चमत्कार करेंगे जो आपको संकेत अब मिलेगा। दोस्तों, इस नजर अंदाज मत करना, दोस्तों इस अनजान मत रहना, वरना दोस्तों यदि भी शक्ति अगर आपको कुछ देना चाहती है और दोस्तों जब जातक इससे अनजान रहता है, उसे दिव्य शक्ति के दिए हुए संकेत को नहीं समझ पाता, तो दोस्तों उनके जीवन में हमेशा अंधियारी ही रहेगा। क्योंकि दोस्तों हर बार ऐसा चमत्कार बार बार नहीं होता है दोस्तों। और कलयुग में सौम्या देवी शक्ति आपके जीवन में लाया है चार बड़ा चमत्कार। दोस्तों, यह घटना जब आप सुनेंगे आने वाले दो दिनों के अंदर में जो योग बना है दोस्तों, यह सुनकर आपका नींद उड़ जाएगा। क्योंकि दोस्तों ऐसा वीडियो बनाने में हमें बहुत दिन लगा है। हमारे टीम द्वारा बहुत ही आकलन करने के बाद आपकी राशि में ऐसा जोर लगा पाए हैं, ऐसा मिलनसार किए हैं जो यह होने से दुश्मन क्या दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकता। दोस्तों, ब्रह्मा विष्णु महेश ने अब आपके जीवन में बड़ा खेल शुरू कर दिया है। ब्रह्मा का लिखा अब सच होने वाला है। विष्णु अब आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करेंगे और देवों के दिए जो महादेव हैं दोस्तों, वह आपके हो गए हैं मेहरबान। अब आपके जीवन का सभी दुखों का अंत होगा, क्योंकि दोस्तों ऐसा शक्ति, ऐसा भगवान एक साथ आपके जीवन में मेहरबान हो चुके हैं। अब दोस्तों आप गली मोहल्ले में छाती फुला के घूमोगे, अब आपकी छाती छप्पन इंची का चौड़ा हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों बहुत सता दिया आपके जलने वाले दुश्मन ने, बहुत ही आपके जीवन में, आपके घर में टोने टोटके कर लिए आपके दोस्तों। जीवन में आने वाले पिछले समय से ऐसा कार्य किए हैं, ऐसा गड्ढे में गिराने का रास्ता बनाए हैं, जिससे दोस्तों आप अभी तक डूबते गए हैं। आप अपने जीवन में कामयाबी का मुंह नहीं देख पाए हैं और इनका कारण सिर्फ यही दुश्मन है। और दोस्तों ये दुश्मन कहीं दूर का नहीं है, आपके पास पड़ोसी है, आपका कोई रिश्तेदार रही है जो आपसे मिलने भी है, आपकी हालचाल पूछता है। गौर कीजिए, दोस्तों, पिछले समय में आप बहुत ही बड़ी मुसीबत से बच्चे हैं। जब बरसात जीवन में कोई बुरी स्थिति आती है तो यह दुश्मन आपकी मजबूरी का फायदा उठाते हैं। यह आपकी परेशानी कोई देखकर खुशी मनाते हैं। लेकिन दोस्तों, अब इनका भी समय आ गया। एक एक हिसाब अब इनको भी मिलने वाले हैं और आप अपनी आंखों से भी देखोगे। खुद यह दुश्मन आपके पैर पकड़कर माफी मांगेंगे। आप दोस्तों बहुत ही सीधे साधे इंसान हैं, लेकिन दोस्तों भगवान पर आप बहुत ही भरोसा करते हैं। भगवान से आप कभी दुखी नहीं हुए। आपको इतने कष्ट के बावजूद भी भगवान को याद किया तो दोस्तों भगवान भी भक्त के जीवन काल में ऐसा अगर चमत्कार नहीं करेगा तो दोस्तों क्या फायदा। इसीलिए दोस्तों हम कहते हैं कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं। भक्त के जीवन में थोड़ा सा कष्ट होता है, परेशानी होती है, और जब यह सब होता है तो दोस्तों वह समय भगवान अपने भक्त को परीक्षा लेता है और उसे समय जो भी जातक, जो भी भगवान के भक्त इस परीक्षा में पास हो जाता है दोस्तों उसे मनचाहा धन दौलत, मनचाहा सपना पूरा होता है। और दोस्तों वही घटना आपके जीवन काल में आज होने वाला है, आने वाले दो दिनों के अंदर में होने वाले हैं। जी हां दोस्तों, आपको आने वाले दो दिनों के अंदर में ऐसा संकेत मिलना शुरू होगा। भगवान आपके घर में ऐसा खेल शुरू कर देगा जिससे कि दोस्तों सच में आप समझ जाएंगे कि हमारे घर में देवी देवता का वास हो चुका है। अब हमें डरने की कोई बात नहीं। अब हमें सफलता की पूंजी को, सफलता की चाबी को का लिए। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि भगवान कृष्ण कहते हैं, मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता। हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। दोस्तों, सब दरवाजे बंद हो जाएं तो भी एक दरवाजा कभी बंद नहीं होता, और वह है ईश्वर का दरवाजा। ईश्वर से रखिए, दुनिया से नहीं। मैंने कहा अपराधी हूं मैं। ईश्वर ने कहा क्षमा कर दूंगा। मैंने कहा परेशान हूं मैं। ईश्वर ने कहा संभाल लूंगा मैं। मैंने कहा अकेला हूं मैं। ईश्वर ने कहा हमेशा साथ हूं मैं। मैंने कहा बहुत उदास हूं मैं। ईश्वर ने कहा नजर उठाकर तो देख, तेरे आसपास हूं मैं। तो दोस्तों भगवान पर भरोसा रखो। हर परिस्थिति में कभी अपनी आप मत खोजो। आपको जो मिलेगा वह किसी को नहीं मिल सकता। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि इस कलयुग में अब आपको वह भगवान देने वाले हैं। वह ऐसे रास्ते खोल दिए हैं जैसे दोस्तों अब आपके जीवन का असली पाल शुरू होगा। आपने जो सोच नहीं होंगे अब वह मिलने का समय आ गया है। अगले दो दिनों के भीतर ही यह दिव्य शक्ति आप सभी के घर को स्वर्ग जैसा बदल देगी। जी हां दोस्तों, यह दिव्य शक्ति आपको चार संकेत देने वाली है और इसके संकेत को आप बिल्कुल ही नजरअंदाज मत कीजिएगा, नहीं तो दोस्तों जीवन भर पछताओगे। ये देवी अगर आपके घर से नाराज होकर चली गई तो, तो दोस्तों आप बहुत पछताओगे, या दिव्य शक्ति आपसे हमेशा के लिए चली जाएगी। तो और आपको जो मिलना था, जीवन में जो चमत्कार होना था, वह दोस्तों आपके जीवन में नहीं मिल पाएगा। और इस जानकारी को जब आप जानेंगे तो दोस्तों बहुत ही अफसोस करेंगे। तो दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखिएगा दोस्त। और इसीलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो का निर्माण आप सभी के जीवन को बेहतर बनाने के ही उद्देश्य से किया गया है, जो आपकी कुंडली के पूरी तरह विश्लेषण और पंचांग की गणना करने के बाद बनाया गया है, जो 100% सटीक है। और अगले 48 घंटे के भीतर आप सभी की कुंड दक्ष जो ग्रह गोचर का बदलाव होने वाला है, जो राशि परिवर्तन होने वाले, उन्हें के आधार पर हम आप सभी को बताने वाले हैं कि अगले दो दिनों के भीतर आप सभी के जीवन में कौन-कौन से बड़े खुशखबरी मिलेगी, कौन-कौन से बड़े लाभ आप सभी को होने वाले हैं। आप सभी के प्रत्येक क्षेत्र में, जिसे लव लाइफ, स्वास्थ्य, कैरियर, पारिवारिक जीवन, हर एक क्षेत्र में माता रानी की आशीर्वाद से कौन-कौन से बड़े सुनहरे अवसर आने वाले हैं, कौन-कौन से सफलता के झंडे आप अपने सभी क्षेत्र में गाढ़ने वाले, सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे दोस्तों। और यह देवी आप सभी के जीवन में कौन-कौन से बड़े बदलाव करने वाली है, इसके भी बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को एकदम शुरू से अंत तक अकेले देखने साथ साथ दोस्तों माता रानी के जो भी सच्चे भक्त हैं दोस्तों, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर देना और कमेंट में लिख दें जय मां लक्ष्मी, जय मां दुर्गा, जय मां काली। दोस्तों आपको आने वाले जीवन में, आने वाले दो दिनों के अंदर में यह देवी देवता आपके जीवन की सबसे बड़ी खुशखबरी देंगे, इस कलयुग की सबसे बड़ा चमत्कार करेंगे। जी हां दोस्तों, आने वाले अगले दो दिनों के भीतर ही आते ही आप सभी के जीवन में हड़कंप मचाने वाली यह अद्भुत शक्तिशाली देवी अब बिना मांगे आपको सब कुछ देने वाली, क्योंकि इस देवी ने आपके अंदर के दुख दर्द परेशानी को देखा है। इस दुनिया में बहुत ज्यादा कठोर लोग हैं जो आपके सामने कुछ और बोलते हैं और लोगों के सामने कुछ और बोलते हैं। लेकिन दोस्तों जब आप भगवान के चरणों में जाते हैं, जब आप भगवान को सुनते हैं, भगवान के गुण को गाते हैं, तो दोस्तों भगवान बिना बोले ही आपकी दिल की सारी बातें जान चाहते हैं और दिल के सारी मांगे पूरी कर देते। और ये समय ये देवी भी आपके दिल के अंदर जितने भी इच्छाएं हैं, जितने भी तमन्ना है, सब कुछ पूरा करने वाली है। दोस्तों एक इंसान का सपना होता है उसके भी जीवन में गाड़ी हो, धन हो, दौलत हो, बंगले हो, रुपया पैसा हो, उतना रुपया पैसा नहीं, जो बड़े बड़े लोगों के पास होते हैं, जो करोड़ों की गाड़ियों में घूमते हैं। कम से कम इतना तो होना ही चाहिए जिससे आप अपनी परिवार की जरूरत को पूरा कर सकें। जी हाँ दोस्तों, इतना आपके अंदर भी चाहा है और अब माता रानी आपकी यह चाय पूरी करने वाली। जी हाँ दोस्तों, आने वाली अगले 24 घंटे 48 घंटे के बीच का ही समय है। दोस्तों, यह समय इस देवी का दिया हुआ एक प्रकार का वरदान है। इस समय को आप बिल्कुल ही अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा। दोस्तों, पैसा भाग्यशाली समय बहुत ही काम बनते हैं जो आप सभी के जीवन को एक झटके में बदल दे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि हर समय जो दिव्य शक्ति है आपको चार संकेत देने वाले हैं। वह चार संकेत कौन-कौन से, चलिए दोस्तों इसके ऊपर हम आपको विस्तार से जानकारी देते हैं। दोस्तों, यह देवी कोई और नहीं बल्कि आपके घर में हमेशा से विराजमान रहने वाली माता काली है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि माता काली के आशीर्वाद से आप सभी के जीवन में अगले 24 से 48 घंटे के बीच अद्भुत चमत्कार होने वाला है। लेकिन दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आज मैं आपको माता काली के संकेत को समझना होगा, क्योंकि दोस्तों जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि आपकी कुंडली में अगले 48 घंटे के बीच इतनी शुभ और भाग्यशाली योग का निर्माण होने वाला है। इससे आप सभी का पूरा जीवन नहीं बल्कि पूरा भविष्य बदल जाएगा और आपके आसपास रहने वाले सभी लोगों के जीवन बदल जाएंगे। इसलिए दोस्तों, यह समय आपके लिए अत्यंत ही लाभकारी है, रहने वाला है। इस समय को हाथ से जान मत देना। इसलिए दोस्तों, यह देवी आपको जो संकेत देने वाली है उसका पूरी तरह से ध्यान रखना। दोस्तों, सबसे पहले जो संकेत यह देवी आपको देने वाली वह है नन्हा बालक के रूप में। जी हां दोस्तों, यदि 24 से 48 घंटे के बीच आपके जीवन में कोई नन्हा सा बालक आ जाए, यदि आप घर से बाहर निकलते ही वक्त वह बच्चा आपसे कुछ मांगे तो दोस्तों उन्हें आप नजरअंदाज मत करना। आप आपके घर में मेहमान के रूप में उसे स्वागत करें और उसे कुछ खिलाकर ही भेजें और कहीं पर ठहरे हैं। यदि कोई नन्हा बालक आपके पास आ जाते हैं तो दोस्तों बच्चा नहीं है, यह साक्षात माता काली का रूप है, स्वयं भगवान का भेजा हुआ शक्ति है। उसे आप यूं ही जाने मत देना। यदि वह आपसे रुपए का मन करती है तो आप इस रुपए जरूर दीजिएगा या फिर उन्हें कुछ खाने की वस्तुओं को आप दे सकते हैं। और दोस्तों, उसके पैर बिना छुए आप बिल्कुल ही वहां से मत जाइएगा, क्योंकि साक्षात माता रानी का दर्शन आपको हो रहा है। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। दोस्तों, दूसरा जो संकेत है कि दोस्तों ढोल नगाड़े के साथ यदि आपके घर के दरवाजे की तरफ बजते बजते जाते हो या फिर कोई धान चावल या फिर कोई भी वस्तु जिसे वह मांगता जाए तो दोस्तों होगा अवश्य ही दे देना, क्योंकि दोस्तों उसे रथ यात्रा में मां देवी का स्वरूप जाती है, उनकी परछाई रहती है। इसे आप बहुत ही पुण्य का भागी बनेंगे।
जी हां दोस्तों, यह घटना तो अगले 24 से 48 घंटे के अंदर होकर रहेगा। लेकिन दोस्तों, यदि आप उनके संकेत को पहचान जाएंगे तो माता काली को यह यकीन हो जाएगा कि आप उनके ऊपर कितना यकीन करते हैं, कितना अपने जीवन में शुद्धता का पालन रखते। हालांकि माता रानी आपके दिल की बात है तो जानते ही हैं, लेकिन दोस्तों आप अपने जीवन में कितना सावधानियां को रखते हैं, कितने अपने मन को शुद्ध रखते हैं, वह चीज माता रानी जानना चाहती है और परीक्षा के लिए आपके जीवन में यह संकेत भेजेंगे। यदि आप माता रानी के संकेत में पास हो गए तो दोस्तों माता रानी आप सभी के जीवन को बदल देंगे। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, माता रानी का आशीर्वाद जिनके भी जीवन में एक बार पड़ जाता है उनका स्वर्ग बन जाता है। उसका घर झोपड़ी का है तो वह सोने का महल बन जाता है। जी हां दोस्तों, यदि कोई इंसान सच्ची श्रद्धा के साथ माता को एक बार पुकारता है तो माता रानी उसके द्वारा पर अवश्य ही आती है। और दोस्तों, जब एक अच्छा कर्मशील इंसान के जीवन में कोई परेशानी आता है तब भी माता रानी उसके द्वारा पर आती है। अगर साक्षात नहीं आती है तो भेष बदल कर आती है। यह बात आप याद रखिएगा दोस्त। चलिए दोस्तों, इसके बाद हम वीडियो के मुख्य विषय के ऊपर बात करते हैं। माता रानी अगला कौन सा संकेत आप सभी को देने वाली है? यदि आपके घर के ऊपर कोई पक्षी आ जाती है या फिर आपके घर के अंदर में कोई पक्षी बैठ जाती है, खासकर कबूतर, तो आपको सीधा सीधा समझ जाना है माता काली का संकेत है। और दोस्तों, यह सब संकेत इसलिए हम आप सभी को बता रहे हैं क्योंकि आप सभी की कुंडली में यह समय जीवन की आपकी किस्मत का बड़ा सुख योग दिख रहा है, यानी कि मां काली का प्रबल संभावना है। आने वाले अगले 48 घंटे के बीच आप सुबह के जीवन में खुशियां देगी। जी हां दोस्तों, यानी कि जब भी माता लक्ष्मी मां, काली मां, दुर्गा, कोई भी देवी देवता हमारे जीवन में खुशियां देती है तो हमारे कुंडली में विराजमान करती है, तो वह हमारे घर भी आती है। जी हां दोस्तों, इसलिए हमें उनके संकेत को समझना बहुत ज्यादा आवश्यक होता है। यदि आप सभी के घर में कोई साधु संत या नया मेहमान आ जाते जो बहुत दिनों से आपके घर नहीं आए थे और आपके द्वार पर आपसे कुछ भिक्षा मांगने लगे, तो दोस्तों आप सभी को उन्हें खाली हाथ नहीं लौटना है। इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि आप जिसे साधु संत या फिर महात्मा समझने की गलती कर रहे हैं, वह महात्मा के ही रूप में भगवान का भेजा हुआ, माता काली का भेजा हुआ एक संदेश है और वह आपके द्वार पर आकर मांग रहा है, तो उसे आप जरूर ही दान पुण्य कीजिएगा। दोस्तों, देने वाली तो माता भद्रकाली है, सबकी रक्षा करने वाली माता काली ही है। लेकिन दोस्तों, हम तो बस अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं। आपको इतना समझना है, आने वाले अगले 48 घंटे के बीच आप सभी के जीवन में यह घटना हर हाल में होगी दोस्तों। यह चमत्कारी घटना होने से कोई रोक नहीं सकता है। अब आपका जीवन पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अब आपका किस्मत घोड़े से भी तेज दौड़ने वाला है। जी हां दोस्तों, साक्षात माता काली जी आने वाले अगले 48 घंटे के बीच आप सभी के जीवन में यह चमत्कारी घटना करने वाली है, परंतु आपको दो गलती नहीं करना है। जी हां दोस्तों, पहले गलत ही आपको यह होगा कि आपको जाने अनजाने कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना है जो माता काली के विरुद्ध, जैसे कि दोस्तों किसी भी स्त्री का अपमान कर देना, किसी भी बच्चे को रुला देना, या फिर कोई वृद्ध व्यक्ति को ऊंची आवाज से कुछ बातें बोल देना। दोस्तों, यह सब जो बातें हैं सब नकारात्मक बातें और नकारात्मक चीजों से माता काली हमेशा नाराज होती है और माता काली क्रोधित हो गई तो फिर प्रलय आ जाता है। जी हां दोस्तों, और माता काली आपकी भी जीवन में अगले 48 घंटे के बीच आप सभी के दुश्मनों को संहार करने वाली है। अब आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, बस आप शांत मन से माता काली का लीला देखिए, मां की महिमा को देखिए। दोस्तों, अब आप सभी का जीवन किस प्रकार बदल जाएगा, यह चीज अपने सपने में नहीं सोचा होगा। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आने वाले अगले 48 घंटे की भी माता काली के आशीर्वाद से आप सभी के जीवन में कौन-कौन से बड़े खुशखबरी आने वाली है, कौन-कौन से बड़े चमत्कार होने वाले, आगे वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक ध्यान, और यदि आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो दोस्तों सच्चे मन से वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में माता काली रक्षा करो, जय मां काली रक्षा 3 बार जरूर लिखिएगा, जिससे माता काली महालक्ष्मी और मां दुर्गा की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। जी हां दोस्तों, आने वाले दोस्तों 24 घंटे के बीच आप सभी 48 घंटे के बीच आप सभी की कुंडली में यह शुभ है जो माता काली का योग बना है। इसके साथ साथ गुरु ग्रह बृहस्पति और बुध की ग्रह बुध देव यानी कि भगवान श्री गणेश जी आपके जीवन में मेहरबान हो चुके हैं। जी हां दोस्तों, और आने वाले अगले 48 घंटे के भीतर आप सभी के जीवन में भगवान श्री गणेश जी और देवगुरु बृहस्पति खुशियों की बारिश करने वाले। जी हां दोस्तों, अब आप सभी के जीवन में खुशियों की एक नई लहर दौड़ने वाली है। हमें यह बात अच्छी तरह से पता है। दो, आपके जीवन में पिछले समय जब पैसा नहीं था, रुपया नहीं था, तो सभी लोग आपकी बातों को जानकारी दे देते, सभी लोग आपकी बातें को सुना तक नहीं चाहते थे। लेकिन दोस्तों, अब आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि अब आप सभी के जीवन में खुशियां आने वाली हैं।
लेकिन दोस्तों, हम आप सभी को भगवान श्री कृष्ण की एक महत्वपूर्ण बात बता दें कि जो लोग खुशियों में साथ देते हैं वह कभी अपने नहीं होते, और जो लोग आपके दुख में साथ देते हैं वह कभी पराया नहीं होती। जी हां दोस्तों, इसीलिए आपको अपने जीवन में अपने और पराया की पहचान करना बहुत ज्यादा आवश्यक है। दोस्तों, यदि आपकी दुख के समय में कोई अपना ही व्यक्ति जो आपके हमेशा साथ रहते थे वह खड़ा नहीं था, तो सुख के समय भी उसे खड़ा होने का कोई हक नहीं है। जो व्यक्ति आपको एक बार धोखा दे दिए हैं, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो एक बार धोखा देता है उसे क्षमा कर कर एक अच्छा इंसान बन जाओ, लेकिन दोबारा उन पर विश्वास करके बेवकूफ कभी मत बना, क्योंकि कुत्ते की पूंछ में चाहे तुम कितना भी घी लगा लो वह टेढ़ा का टेढ़ा ही रहेगा। इसीलिए बात समझ में आई, अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट में जय श्री कृष्णा राधे राधे जरूर लिखेगा। चलिए दोस्तों, अभिषेक के साथ आगे बात करते हैं। आने वाले अगले 24 से 48 घंटे के बीच इस देवी के आशीर्वाद से आप सुबह के जीवन में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं और माता काली, देवगुरु बृहस्पति और भगवान श्री गणेश जी आप सभी के जीवन में कौन-कौन से बड़े चमत्कार करने वाले। दोस्तों, आप सभी की कुंडली पर नजर डालें तो आप सभी की कुंडली में यह समय 1000 साल के बाद भाग्यवान योग का निर्माण हो रहा है। धनलक्ष्मी योग, सुख समृद्धि योग, कार्य सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और धन योग और तो राजयोग का निर्माण हो रहा है, जिनके कारण दोस्तों आपके जीवन का पासा पलटने वाला है। अब आप सभी के जीवन में अगले 24 से 48 घंटे के बीच एक अच्छा समय नहीं, आपका एक अच्छा दौर आने वाला है। अब आप जो आप चाहोगे आपको वह सब कुछ हासिल होने वाला है। दोस्तों, क्योंकि ग्रह सितारे आपके पक्ष में है, आपको उनका भरपूर लाभ उठाना चाहिए। आप इस बात का ध्यान रखें कि आप सभी की कुंडली में जो भाग्यशाली लोगों का निर्माण हुआ है वह माता काली काली आशीर्वाद से हुआ है और माता काली आपको बहुत बड़ा संदेश दिए हैं और इस शुभ समय का आपको कैसे उपयोग में लाना है, कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है, अगले 48 घंटे के बीच आप सभी का लव लाइफ कैसे रहेंगे, स्वस्थ पारिवारिक जीवन, शिक्षा और बिजनेस व्यापार का क्षेत्र किस प्रकार गति करने वाले जानेंगे, सभी के बारे में विस्तार से साथ ही साथ कुछ ऐसे छोटे-छोटे उपाय भी बताएंगे जो आप सभी के लिए अगले 48 घंटे के बीच सबसे ज्यादा कारगर और भाग्यशाली सिद्ध होगा, तो ध्यान से दिखेगा।
दोस्तों, सबसे पहले आप सभी के जीवन में सावधानी की अगर हम बात करें तो दोस्तों, यह समय अगले 48 घंटे के भीतर आपको सावधान रहने की अत्यंत आवश्यकता पड़ने वाली है, क्योंकि दोस्तों, जीवन में जहां आपको खुशियां मिलेगी वहीं पर आप सभी के दुश्मन चुप नहीं बैठेंगे। दोस्तों, आप यह बात अच्छी तरह से जानते हैं, जब भी आपकी जीवन में छोटी सी छोटी खुशी आई है तब तब आप सभी के दुश्मन की आंखों में जलन की, ईर्ष्या की, द्वेष की भावना पनपने लगती है। और दोस्तों, इसी भावनाओं की वजह से वह आप सभी के जीवन में नुकसान करने की तरह तरह रास्ते अपने लगते हैं। जी हां दोस्तों, कई बार तो आपके दुश्मनों ने आपकी ही बुराई आपके अपनों के पास जाकर किया है। चुगली करने में आपकी दुश्मन सबसे आगे हैं। आपकी बात दूसरों के सामने बताते हैं कि आप और आपके अपने लोग दोनों आपस में लड़ जाएं और आप सभी के जीवन में बर्बादी शुरू हो जाए। दोस्तों, हमेशा यह यही चाहते हैं और यह कब क्या कर दे कोई बात नहीं सकता, क्योंकि इन्हें खुद की खुशी से खुशी नहीं मिलती है, इन्हें आपकी दुखों से खुशी मिलती है। जब आप परेशान हो जाते हैं, जब आप निराश हो जाते हैं, रोने लगते हैं, तब यह खुशियां मनाने लग। जी हां दोस्तों, लेकिन दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इस कलयुग पर जब जब सत्य पराजित होने लगेगा तब तक वह अवतार लेंगे। यानी कि दोस्तों, जब जब आप सभी के जीवन में दुखों का कोई समाधान नहीं मिलने लगेगा तब साक्षात भगवान आप सभी के जीवन में चमत्कार करेंगे और जो आपके दुश्मन आपके रास्ते में आएंगे उसका संहार करेंगे। जी हां दोस्तों, और यश में माता काली कपालिनी आप सभी के जीवन में आपके दुश्मनों का विनाश कर देंगे। बस आप सभी को माता लक्ष्मी मां दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए 5 के 5 सिक्के किसी भी गरीब या फिर जरूरतमंद व्यक्ति को चुपके से दे दीजिएगा। और जब आप यह उपाय को करेंगे तो किसी को भी इसके बारे में मत बताइएगा, क्योंकि दोस्तों, यह उपाय भले ही सरल लगता है, लेकिन अगर एक बार सच्चे मन से हो जाए तो फिर इसका जो पुण्य कर्म है वह जन्म जन्म तक साथ देता है। जी हां दोस्तों, और खासकर जब कुंडली में इतने शुभ और भाग्यशाली योग बने हो तब तो इनका प्रभाव 5 गुण में मिलता है। दोस्तों, इसीलिए 5 के सिक्के का आपको दान करना है। जी हां दोस्तों, आने वाले अगले 24 से 48 घंटे के बीच सर, यदि आप सभी के घर में छोटी कन्या है तो सबसे पहले आपको उसकी नए वस्त्र देने हैं और उसका सम्मान करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगले 48 घंटे के बीच आप सभी की कुंडली में जैसे जैसे शुभ योग बने, यदि आप यह क्रिया को कर देंगे एक बार तो दोस्तों आप यकीन मानिए, माता काली आप सभी की जिंदगी में लाखों नहीं बल्कि करोड़ों का धन दौलत दे देगी। जी हां दोस्तों, आने वाले अगले 48 घंटे के बीच जो ग्रह गोचर बन रहे हैं दोस्तों, इनमें आपको करोड़ का लाभ होने वाला है। चार, सबसे बड़ी खुशखबरी आप सभी को मिलने वाली है वह, और बड़ी खुशखबरी कौन-कौन सी है और कौन-कौन से क्षेत्र में आपको मिलने वाली है। दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएं। तो दोस्तों, जानकारी बहुत ही खास है, अंत तक देखिएगा। जी हां दोस्तों, माता काली देव गुरु बृहस्पति और भगवान श्री गणेश जी की आशीर्वाद से आने वाले अगले 48 घंटे के अंदर आप सभी को इतनी बड़ी, इतनी चमत्कारी घटना देखने को मिलेगी कि आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। जी हां दोस्तों, अगले 48 घंटे के बीच आप सभी का जीवन पहले से हजार गुना ज्यादा अच्छा हो जाएगा। पूरे गांव मोहल्ले में आपका नाम की डंका बजाने वाला है। आपकी तरह की आपकी कामयाबी समाज में आपकी एक अलग छवि बनाने वाली, आप जहां पर जाएंगे लोग आपका संपर्क करें। अब आप सभी के जीवन में दर्द, गाड़ी, बंगला, रुपया, पैसा आपको सब कुछ मिलने वाला है। खासकर कर ऐसी खुशखबरी है जिसके बारे में अपने सपने में नहीं सोचा था दोस्त। पहले खुशखबरी आप सभी की बिजनेस और व्यापार के क्षेत्र में मिलने वाले, यदि आपने कहीं पर आवेदन किया था जो आपको लगा था यह आवेदन कभी सक्सेसफुल होगा ही नहीं, लेकिन दोस्तों जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि आने वाले 48 घंटे के बीच आपको यह शुभ समाचार मिलने वाला है कि आपका वह काम बन गया है जिससे आपके घर और परिवार में खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगी। आने वाले अगले 48 घंटे के बीच जश्न मनाने की तैयारी आपको करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अगले 48 घंटे के बीच आपको कलयुग के सबसे बड़े खुशखबरी मिलने वाली। जी हां दोस्तों, दूसरा सबसे बड़ी खुशखबरी है संतान को लेकर। जी हां दोस्तों, जो लोग पिछले कई समय से संतान की इच्छा रख रहे थे, यह उसमें माता काली, माता लक्ष्मी मां, शेरावाली और मां दुर्गा उसकी झोली भरने वाली आपको बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। दोस्तों, आपकी आंखों में खुशी के अनसुईया समय नहीं रखेंगे। लेकिन दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दीजिए कि जब आपको पता चल जाए कि आपका आंचल भर गया है तो आप इसकी जानकारी किसी को भी तुरंत मत दीजिएगा, क्योंकि आपके जो दुश्मन हैं वह तांत्रिक से मिला हुआ है। यदि उसे यह बात पता चल गया तो फिर से वह कोई ना कोई तांत्रिक लगाकर आपको बर्बाद कर देंगे। जी हां दोस्तों, और इस तांत्रिक यही वजह से आपको पिछले कई समय से यह सब परेशानियां देखने को मिल रहा था। लेकिन दोस्तों, अब आपको वह परेशानी खत्म हो जाएगा। बस आप मंगलवार के दिन किसी भी हनुमान जी की मंदिर में जाकर 108 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और लाल सिंदूर को अर्पित करने और एक लाल पुष्प को भी वहां पर अर्पित करती और हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल फोड़े और सवा किलो लड्डू का भोग लगे और यह सारी चीजों को आप लोगों में प्रसाद के रूप में बांट दें। और खासकर जो आपके शत्रु है, यदि खाली तो शत्रु का विनाश सदा के लिए हो जाएगा। जी हां दोस्तों, यदि हो सके तो आप इसे जरूर कीजिएगा। और यदि आप सिर्फ हनुमान जी के मंदिर के पास जाकर हनुमान चालीसा का सिर्फ पाठ ही कर देंगे तो आपकी शत्रु आपका कुछ बिगड़ा नहीं पाएगा। इस बात का आप ध्यान रखिए दोस्तों। तीसरा जो खुशखबरी है वह आपका पारिवारिक जीवन को लेकर। जी हां दोस्तों, जो लोग पारिवारिक माह से जुड़े, जो लव लाइफ के क्षेत्र में बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना कर रहे थे, उसकी परेशानी समाप्त होने वाली। जो लोग पिछले का इसमें से एक अच्छे पार्टनर की तलाश में थी जो उसके जीवन को बदल दे, जो साक्षात माता लक्ष्मी कार्य को और जो उसके जन्म और जन्म अंतर के लिए बनी हो, तो अब आपकी तलाश पूरी होने वाली है। और जो यह महिला है, यात्री है, आपके ही नजदीक के, आपको जानकर हैरानी होगी कि यह आपके लिए उतना ही तड़प रही है जितना आप उसके लिए तड़प रहे हैं। यह महिला आप सभी के जीवन में आ गई तो आप सभी के घर कोई हम मंदिर बनाकर रख दीजिए, क्योंकि दोस्तों यह महिला कोई खास महीना नहीं है। ये साक्षात माता लक्ष्मी का रूप, जिसके आने से आप सभी का जीवन पहले से हजार गुना ज्यादा अच्छा हो जाएगा। दोस्तों जी हां, यह महिला आपसे छुप छुप कर प्रेम करती है और पिछले कई समय से आपको बताना भी चाहती थी, लेकिन आप इनके बातों को जानकारी देंगे, इसी डर से यह आपसे अपने दिल की बातों को कह नहीं पा रही है। लेकिन दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अब आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इस महिला का हाथ आप अपने हाथ में लेकर इसे एक वादा कीजिएगा कि हम आपका साथ जीवन भर निभाएंगे। जी हां दोस्तों, इस महिला का साथ आप भूल कर भी मत छोड़िएगा, क्योंकि यह महिला आप सभी के जीवन में गलती से भी एक बार आ गई तो आपकी जीवन की सारी परेशानी, सारा दुख दर्द खत्म हो जाएगा। जब भी आप परेशान, निराश, हताश हो जाएंगे, तभी हम महिला आपके मुसीबत का सहारा बनेंगे। आपके हाथों में अपना हाथ रखकर रहेगी कि आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं, गुजर जाएगा, जल्दी हमें खुशियां मिलेंगी। जी हां दोस्तों, यह महिला आप सभी के जीवन के लिए ही बनी है और अब आपका यह जो तड़प है वह खत्म होने वाली है और यह महिला आप सभी के जीवन में आने वाली है।
दोस्तों, बस आपको भी अपने जीवन में थोड़ा सा कदम बढ़ाना होगा और उसके सामने अपने ध्यान रहे। दोस्तों, जब भी आप उसके सामने जाएं तो किसी को साथ लेकर बिल्कुल भी मत जाएं और किसी दूसरे के मुंह से भी आप अपने बातों को मत बनवाना है। आप खुद से बोले और यकीन मानिए, आप जैसे अपने मन में सोच रहे हैं स्त्री बिल्कुल ही वैसे ही है। दोस्तों, अगला खुशखबरी है, जो चौथ खुशखबरी है, आपके जीवन का एक पुराना इच्छा पूरा होने वाला है जो आप बहुत पहले से सोच रहे थे। जी हां दोस्तों, यह अच्छा आपके घर गाड़ी या फिर कोई बड़ा इच्छा हो सकता है जो आप अभी तक किसी को नहीं बताएं, वह इच्छा पूरा होने वाला है। जी हां दोस्तों, और इसके लिए आपको 48 घंटे के अंदर आकस्मिक धन लाभ भी होने वाला है। जी हां दोस्तों, अगले 48 घंटे के बीच जो ग्रह गोचर बना रहे हैं उसके साथ बस आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना है और दोस्तों आपको लाखों का लाभ होगा। कौन से क्षेत्र में आपको लाखों का लाभ होगा, इस वीडियो में आगे हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा और यदि आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों हमारा आप सभी से पुनः विनती है, वीडियो को सर्वप्रथम एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट में जय मां लक्ष्मी, जय मां दुर्गा, जय मां काली 3 बार लिख दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अगले 48 घंटे के भीतर माता की वास आपके घर में होने वाले, यानी कि लाखों का लाभ आपको प्राप्त होगा। दोस्तों, आज का दिन और आने वाले 48 घंटे आपके जीवन में असीमित संभावनाओं और अवसरों का द्वार खोलने वाले हैं। माता काली, माता लक्ष्मी, मां दुर्गा देव, गुरु बृहस्पति और भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में न केवल आर्थिक बल्कि मानसिक और आध्यात्मिक रूप से भी बड़ा परिवर्तन आएगा। इन 48 घंटों में आपको जो अवसर मिलेंगे वह आपके जीवन की दिशा को पूरी तरह से बदल सकते हैं। तो चलिए इन 48 घंटों में क्या-क्या होने वाला है इसे विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले आज का दिन आपके लिए संघर्ष और विजय का दिन है और माता काली की कृपा से यह संघर्ष आपके लिए विजय में परिवर्तित होगा। अगर आपके जीवन में कोई ऐसी स्थिति है जो आपको तनाव और चिंता में डाल रही है तो अब समय आ गया है उस स्थिति से बाहर निकलने का। माता काली की कृपा से आपके अंदर की नकारात्मक शक्तियां और डर खत्म होंगे। जैसे जैसे यह नकारात्मकता दूर होती जाएगी, आपके जीवन में एक नई ऊर्जा का संचार जो आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायक सिद्ध होगी। माता काली की उपासना से आप अपने भीतर की शक्तियों को जागृत कर सकते हैं, जो आपके जीवन के हर कठिन मोड़ पर आपका मार्गदर्शन करेंगे। अब जब आप इस ऊर्जा से भर जाएंगे तो माता लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में धन और समृद्धि का प्रवेश होगा। इन 48 घंटों में आप अपने आर्थिक जीवन में बड़े बदलावों का अनुभव करेंगे।
आपको ऐसे अवसर प्राप्त होंगे जो आपके वित्तीय जीवन को मजबूत करेंगे। यह समय आपके लिए महत्वपूर्ण आर्थिक निर्णय लेने का है। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके निर्णय सही साबित होंगे और आप अपने जीवन में आर्थिक स्थिरता और समृद्धि का अनुभव करेंगे। समय यदि आप किसी नई योजना या निवेश की सोच रहे हैं तो वह आपके लिए लाभदायक साबित होगा या 48 घंटे आपके लिए आर्थिक समृद्धि के द्वार खोल सकते हैं, बशर्ते आप सही निर्णय लें और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करें। देखिए दोस्तों, आज का दिन और आने वाले समय में देवगुरु बृहस्पति की कृपा से आपके ज्ञान और बुद्धि में वृद्धि होगी। यह समय आपके लिए आत्मनिरीक्षण और आत्मविकास का है। अगर आप किसी नई शिक्षा या अध्ययन की योजना बना रहे हैं तो यह समय आपके लिए अत्यंत शुभ है। बृहस्पति जी का आशीर्वाद आपको सही मार्ग दिखाएगा और आपके ज्ञान में ऐसी वृद्धि होगी जिससे आप अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णयों में सफलता प्राप्त करेंगे। इस समय आपके भीतर की जिज्ञासा और ज्ञान की प्यास बढ़ेगी और आप अपने जीवन के हर पहलू को नए दृष्टिकोण से देखने में सक्षम होंगे। यह समय आपके लिए सीखने, आत्मविकास का है जो आपको जीवन के हर मोर्चे पर सफलता दिलाएगा। भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आज का दिन आपके लिए अत्यंत शुभ है। भगवान गणेश जी की उपासना से आपके जीवन की सभी बाधाएं दूर होंगी और आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्षम होंगे। इन 48 घंटों में आपको अपने जीवन में किसी भी नई शुरुआत के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि भगवान गणेश जी का आशीर्वाद आपको उस नई शुरुआत में सफलता दिलाएगा। गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में हर तरह की रुकावटें दूर हो और आप अपने सभी कार्यों में विजय प्राप्त करेंगे। अगर आप किसी महत्वपूर्ण कार्य की योजना बना रहे हैं तो यह समय आपके लिए अत्यंत लाभदायक साबित होगा। भगवान गणेश जी की उपासना से आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि का आगमन होगा। अब प्यारे दोस्तों, आम घंटों में आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले माता काली की उपासना से अपने भीतर की नकारात्मक शक्तियों को समाप्त करें और अपनी आत्मा को शुद्ध करें। यह समय है जब आपको अपने भीतर की शक्तियों को पहचानना और उनका सही दिशा में उपयोग करना है। माता लक्ष्मी की कृपा से अपने धन और संपत्ति की सुरक्षा करें और आर्थिक निर्णय सोच समझ कर ले। यह समय आपके लिए आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, इसलिए हर निर्णय को ध्यानपूर्वक ले। देवगुरु बृहस्पति की उपासना से अपने ज्ञान और बुद्धि को बढ़ाएं ताकि आप अपने जीवन के हर निर्णय में सफलता प्राप्त कर सकें। और अंत में भगवान गणेश जी की कृपा से अपने जीवन की सभी बाधाओं को दूर करें और सफलता के मार्ग पर आगे बढ़े। प्यारे दोस्तों, इन 48 घंटों में आपके जीवन में जो भी परिवर्तन आएंगे आपके लिए अत्यंत शुभ और लाभकारी होंगे।
इन पलों को पहचानें, उन्हें अपनाएं और अपने जीवन को सही दिशा में आगे बढ़ाएं। माता काली माता, लक्ष्मी देव, गुरु बृहस्पति और भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में हर दिशा में प्रगति होगी। यह समय आपके लिए नए अवसरों का है और अगर आप इन अवसरों को नई दिशा में ले जाएंगे तो आपको सफलता और समृद्धि अवश्य मिलेगी। भगवान का आशीर्वाद सदैव आपके साथ है और इन 48 घंटों में आपको उनके आशीर्वाद का प्रभाव अपने जीवन में महसूस होगा। कुछ सरल उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले सुबह उठकर माता काली की उपासना करें और अपने भीतर की नकारात्मकता को दूर करने का संकल्प लें। इसके बाद माता लक्ष्मी की कृपा के लिए घर के मुख्य द्वार पर हल्दी और चावल से स्वस्तिक बनाएं और धन संपत्ति की सुरक्षा के लिए श्री सूक्त का पाठ करें। देवगुरु बृहस्पति की कृपा पाने के लिए पीले वस्त्र धारण और पीले फूलों से उनकी पूजा करें। अपने ज्ञान में वृद्धि के लिए पीले रंग का भोजन ग्रहण करें और गायत्री मंत्र का जाप करें। भगवान श्री गणेश जी की कृपा के लिए उनके चरणों में दूर्वा चढ़ाएं और AUM गम गणपतये नमः का 108 बार जाप करें। साथ ही अपने कार्यों को प्रारंभ करने से पहले उनका स्मरण करें। इन उपायों को करते हुए आपको इन 48 घंटों में भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा और जीवन में सफलता के मार्ग प्रशस्त होंगे। तो दोस्तों, उम्मीद है यह जानकारी आप सभी को अच्छी लगी हो। फिर मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।